नमस्कार, राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद Bihar Patna में आपका हार्दिक स्वागत है। तो बच्चों, हम लोगों ने अभी तक देखा कि हरिप्रसाद और रघु प्रसाद दो व्यक्तियों की कहानी है, जिसमें एक अति संपन्न व्यक्ति बहुत ही कष्ट में जीता है, उनके घर में कलह होता रहता है, लेकिन एक छोटा परिवार है जो वह सुखी जीवन जीता है। उसके बाद शब्दार्थ को देखे। अब चलते हैं इस पाठ में प्रश्न की ओर। तो देखते हैं प्रश्न किस प्रकार का है और हम लोग इसे किस तरह से आसानी से हल करेंगे, इसका हम लोग देखते हैं। तो संधि प्रकरण में व्याकरण भाग संतीति न ति संपन्नोपि कदापि नानुभवति प्रवेशिका परीक्षोत्तीर्णा तद अवलोक्य विशालेपि सदैव तावेव सर्वाधिकम सत्यमुच्यते। इसमें देखना है कि दीर्घ संधि, गुण संधि, व्यंजन संधि और अयादि संधि किस प्रकार से हुआ है, तो हम लोग इसे समझेंगे ताकि स्वतः पता लगा सकते हैं कि वह कौन सी संधि है। तो पहला है संतीति, संति जोड़ इति, इसमें संति का जोड़ ती अंतिम ई है और इति का ई, दोनों हरसई हरसई मिलके दीर्घ हो जाता है। तो यहाँ देख रहे हैं संति में दीर्घ है। तो हम लोग पहले से जानते हैं कि जिसमें आकार की मात्रा इकार यदि दीर्घ हो, उकार यदि दीर्घ हो तो वे दीर्घ संधि होता। तो यहाँ देख रहे हैं संति ती, तो यहाँ कौन सी संधि होगी बच्चों? दीर्घ संधि। दूसरा है न अति संपन्नोपि, न जोड़ अति संपन्न जोड़ अपि, तो न का अ और अति संपन्न का जो पहला अक्षर है अ, अ जोड़ अ, यहाँ देख रहे हैं न में क्या हो गया, ना, दीर्घ हो रहा है। क्या हो रहा है, दीर्घ हो रहा है। अब इधर देखते हैं अति संपन्न जोड़ अपि, यहाँ विसर्ग है, तो इस संधि में दीर्घ संधि के साथ साथ विसर्ग संधि है। अगला है कदापि, कदा जोड़ अपि, तो कदा का आ और अपि का अ, कदा का जो अंतिम वर्ण है वह आकार है और अपि का जो पहला अक्षर है वह अकार है। तो आ जोड़ अ बराबर आ। देखते हैं कदापि, देख रहे हैं कि द जो है उस पर एक आकार की मात्रा है, इसलिए इसे हम लोग क्या समझेंगे, दीर्घ संधि। नानुभवती, न जोड़ अनुभवती, भवती में भी अनुपसर्ग लगा हुआ है, तो जो न है उसमें अ की मात्रा है, न हलंत जोड़ अ बराबर न, तो अ, न का अ और जोड़ अनुभवती का अ, दोनों को जब जोड़ते हैं तो हो जाता है ना, न आकार ना। तो इससे हम लोग क्या समझते हैं कि दीर्घ संधि, ना अनुभवती देखेंगे और समझ जाएंगे कि यह दीर्घ है। प्रवेशिका परीक्षोत्तीर्ण, इसमें जो है कि प्रवेश प्रवेशिका परीक्षा जोड़ उत्तीर्ण, मतलब मैट्रिक की परीक्षा में उत्तीर्ण होना। अब यहाँ देख रहे हैं कि परीक्षा का आ और उत्तीर्णा का उ क्या बन गया है, ओकार, परीक्षोत्तीर्णा। तो ओकार और एकार की मात्रा मात्रा जहाँ जुड़कर होता है उसे हम लोग कौन सी संधि, गुण संधि। तो यह होगा गुण संधि। तदव तदवलोक्य, तदवलोक्य, तत् जोड़ अवलोक्य, तो तत् का त में देख रहे हैं कि व्यंजन है, तो जिसमें व्यंजन का स्वर से जोड़ा जाता है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, व्यंजन संधि। जहाँ देखते हैं हम लोग हलंत है वहाँ से हम लोग समझ जाते हैं कि व्यंजन संधि। तो तदवलोक्य व्यंजन संधि। विशालेपि, यहाँ है विशाले जोड़ अपि, तो यहाँ क्या देख रहे हैं कि विशाले जस का तस है और अपि का जो अ है वह अर्ध हो गया है, मतलब पूर्व रूप में आ गया है, इसे पूर्व रूप संधि कहेंगे। सदैव, सदा जोड़ एव, तो अयकार और अवकार जिस पर हम देखेंगे कि जुड़ने से अयकार और अवकार होगा वो वह होगा वृद्धि संधि। तो सदा जोड़ एव, सदैव, यह है वृद्धि संधि। तावेव, तव जोड़ एव, यहाँ अवकार में जब ए जुटता है तो क्या हो गया है? तावेव। आब कहने का मतलब जिसमें आब, अब, आब, अय और आय इस तरह से जुड़कर बनता शब्द है तो हो जाता है अयादि संधि। तावेव कौन सी संधि? अयादि संधि। सर्वाधिकम, सर्व जोड़ अधिकम, तो इसमें देख रहे हैं कि सर्व का अ और अधिक का अ दोनों मिलकर के क्या हो गया है? सर्वा। व के बाद आकार की मात्रा है, इसलिए यह दीर्घ संधि। सत्यम उच्यते, तो सत्यम धन उच्यते, यहाँ हम देख रहे हैं कि सत्यम के म में हलंत लगा हुआ है, तो बच्चों जिसमें हलंत लगा हुआ रहता है उससे बनी संधि को हम लोग क्या कहते हैं? उस संधि को कहते हैं व्यंजन संधि। तो हम लोगों ने संधि प्रकरण में देखा कि गुण संधि किस प्रकार से होता है, यण संधि किस प्रकार से होता है, अयादि संधि किस प्रकार से होता है, विसर्ग संधि कैसे होता है और व्यंजन संधि कैसे होता है। तो संधि प्रकरण में हम लोगों ने इस प्रकार से जाना। आगे देखते हैं प्रश्न और उत्तर। एक पदेन उत्तरम वदत। प्रश्न है आपका, रामभद्र नामकम नगरम कुत्र अस्ति। यहाँ देखते हैं कि कुत्र के अस्ति के बाद प्रश्नवाचक चिन्ह लगा हुआ है। तो बच्चों हम लोग इस तरह से कोई वाक्य रहता है तो समझ जाते हैं कि प्रश्न पूछा जा रहा है। तो इसका उत्तर क्या होगा? पाठ में हम लोग पढ़े होंगे कि रामभद्र नामकम नगरम कहाँ है, यह नगर कहाँ है? तो हमारे भारतवर्ष में है। भारतवर्ष एक शब्द में देना है, इसलिए इसका उत्तर हो जाएगा भारतवर्ष। अब देखते हैं दूसरा प्रश्न।
हरिप्रसादस्य प्रतिवेशी कः अस्ति? हरिप्रसाद का पड़ोसी कौन है? तो हरिप्रसाद के पड़ोसी कौन है, इसके लिए हम लोग देखते हैं कि इसका उत्तर एक शब्द में क्या होगा। हरिप्रसादस्य प्रतिवेशी कौन है, कः अस्ति। तो इसका उत्तर क्या है बच्चों? तो अब देखते हैं स्क्रीन पर कि इसका उत्तर क्या होगा। रघुदास। हरिप्रसाद के प्रतिवेशी मतलब पड़ोसी कौन है? रघुदास। रघुदास उनका पड़ोसी है। तो देखते हैं अगला प्रश्न। रघुदासस्य पुत्रः कः अस्ति? रघुदास के पुत्र कौन है? इसमें रघुदास के पुत्र का नाम पूछ रहा है। तो बच्चों, हम लोगों पाठ में पढ़ा है, क्या नाम था उनका? तो देखते हैं इसका उत्तर कि रघुदास के पुत्र कौन हैं। तो उत्तर इसका क्या होगा बच्चों, सोच लिए। तो देखिए इसका उत्तर बिंदु प्रकाश। बिंदु प्रकाश रघुदास के पुत्र हैं। तो अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि क्या है। कस्य द्वौ पुत्रौ स्तः? किसके दो पुत्र हैं? तो हम लोगों ने पाठ में पढ़ा है कि किनके दो पुत्र हैं, तो उस व्यक्ति का क्या नाम है? तो इसका उत्तर आप लोग बताइए कि कस्य द्वौ पुत्रौ स्तः। तो देखते हैं कि इसका उत्तर क्या होगा। हरिप्रसादस्य। हरिप्रसाद के कितने पुत्र हैं? तो दो पुत्र हैं। तो इस तरह से हम लोगों ने चार प्रश्नों का हल किया। पांचवा प्रश्न क्या है, अब उसे देखते हैं। हरिप्रसादस्य परिवारे कित्ययः कन्याः सन्ति? हरिप्रसाद के परिवार में कितने कन्या हैं, मतलब कितनी लड़कियां हैं। तो इस पाठ में हम लोग ने पढ़ा कि इनके कितने कन्या हैं, तो इसका उत्तर आप लोग बता सकते हैं। तो बताइए, हरिप्रसादस्य परिवारे कित्ययः कन्याः सन्ति। तो देखते हैं इसका उत्तर क्या होगा।
हरिप्रसादस्य परिवारे कित्यः कन्या सन्ति? षष्टि मतलब छः। कितनी कन्याएं थी? तो छह कन्याएं थी। इस तरह से हम लोगों ने प्रश्न और उत्तर को देखा और एक शब्द में इसका उत्तर दिया। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। मंजूषातः अव्यय पदम चित्वा वाक्यानि पूरयत। मंजूषा में दिया हुआ अव्यय पद है जो नहीं बदलता है, जिसका व्यय न हो वो क्या है? अव्यय। अव्यय सदा अपने रूप में रहता है, किसी भी पुरुष वचन के साथ इसका रूप नहीं बदलता है। तो इसमें क्या है, पहले देख लेते हैं प्रश्न। तस्य परिवारे षट कन्या द्यौ खाली स्थान है पुत्रौ वर्तन्ते। कन्यासु तीसरः खाली स्थान विद्यालये गच्छन्ति। हरिप्रसादः रिक्त स्थान चिंताग्रस्तो वर्तते। इस प्रश्न में रिक्त स्थान पहले है। संपन्नः हरिप्रसादः प्रतिवेशिनः रघुप्रसादस्य निर्धनस्य प्रसन्नताय ईर्ष्यति। और अंतिम जो इसमें है बिंदु प्रकाशः मेधावी वर्तते। तो अब एक एक अव्यय किसमें क्या होगा जो हम लोग इसको भरेंगे ताकि वाक्य पूरा हो। तो पहला है तस्य परिवारे षट कन्या द्यौ, माने उसके परिवार में छह कन्या और दो, उसके बाद पुत्र है, तो इसमें क्या भराएगा? तो हम लोग उससे एक अव्यय निकालते हैं जो वाक्य को पूरा करता है, तो वह कौन सा अव्यय होगा बच्चों? तो देखते हैं कि इसका उत्तर क्या होगा। च, क्योंकि कन्या और पुत्र के बीच में कौन सा अव्यय होगा? च मतलब और। अब देखिए वाक्य पूरा हो गया कि उस परिवार में का दो कन्या और दो पुत्र थे, छह कन्या और दो पुत्र थे, हाँ, वर्तनते हैं। अगला हम देखते हैं कन्यासु तीसरा, तीन कन्याओं में विद्यालय गच्छन्ति, बीच में रिक्त स्थान है, क्या भराएगा? एव, सदा, अपि, एवं, अति, एव।
तीन कन्या ही विद्यालय जाती हैं, तीन लड़कियां ही विद्यालय जाती हैं। तो अब अगला प्रश्न है हरि प्रसाद, रिक्त स्थान है तो अब भरना क्या है? सदा एवं अति। तो इसमें क्या होगा बच्चों? तो इसे देखते हैं। हरि प्रसाद सदा चिंताग्रस्तो वर्तते। हरि प्रसाद सदा हमेशा चिंताग्रस्त रहता है। संपन्न हरिप्रसाद प्रतिवेशिनः रघुदासस्य निर्धनस्य प्रसन्नता ईर्ष्यति। अब तो दो ही रह गया है, तो एक अति है और एक एवं है। इसमें क्या होगा? तो संपन्न से पहले देखते हैं कि इस वाक्य को पूरा कौन सा अव्यय करता है। तो इसका उत्तर हम लोग देखते हैं बच्चों। एवं मतलब इस प्रकार, इस प्रकार संपन्न होने पर भी जो है हरिप्रसाद, वह पड़ोसी रघुदास के निर्धन होने पर भी उसके प्रसन्नता से ईर्ष्या करता था, करता है। अब है बिंदु प्रकाश है, उसमें बच गया है क्या? एक बचा हुआ होगा, वो इसमें हम लोग रिक्त स्थान को भरेंगे और वाक्यों को पूरा करेंगे। बिंदु प्रकाश, अब क्या भरना है तो आप लोग तो स्वयं समझ गए होंगे। तो देखते हैं कि क्या होता है। बिंदु प्रकाश अति मेधावी वर्तते। बिंदु प्रकाश बहुत ही मेधावी है। इस तरह से हम लोगों ने अव्यय पद को भर करके और इन रिक्त स्थानों को पूरा किया। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अधोलिखितानां शब्दानां प्रयोगेन वाक्यं निर्माणं कुरुत। गृहे सदा जनाः सह तत्र यदा कदा वर्तते। मतलब गृहे घर में, सदा हमेशा, जना मने लोग, सह मतलब साथ, तत्र वहाँ, यदा कदा कभी कभी, वर्तते हैं। तो सबसे पहले हम लोग गृहे पर वाक्य बनाएंगे तो क्या हो जाएगा? बहुत सारा वाक्य हो सकता है, इसलिए हम लोग देखते हैं एक इसका उत्तर क्या होगा। गृह पर एक वाक्य बना, तो गृहे सह गृहे वसति, सप्तमी विभक्ति है घर में, वह घर में रहता है, सह गृहे वसति। लेकिन यदि उसी जगह कर्ता को हम लोग परिवर्तन कर दें तो क्या होगा? त्वम गृहे वससि, वहाँ जो है क्रिया बदल जाएगा। अहम गृहे वसामि। तो यहाँ जब देखते हैं कि कर्ता बदल जाता है तो क्रिया बदल जाता है और गृहे तो उसी तरह से रह, रहेगा। इसलिए अनेक वाक्य हो सकते हैं। तो हम लोग चलते हैं सदा मतलब हमेशा, इसमें भी एक वाक्य बनाइए। सदा सत्यम वद, सदा सत्य बोलो। इस तरह के वाक्य हम सदा से बना सकते हैं। सदा सुखी भवेत माने सदा सुखी रहो। जनाः मतलब लोग, जना लोग, इस पर क्या वाक्य होगा? बहुत सारा होगा, लेकिन एक वाक्य हम देखते हैं क्या होगा बच्चों। जनाः अत्र न निवसन्ति, लोग यहाँ नहीं रहते हैं। और रहता जनः तो हो जाता जनः अत्र न निवसति। यहाँ कर्ता जब बदल जाएगा तो क्रिया बदल जाएगा। इस तरह से हम लोग देख रहे हैं कि SANSKRIT में कर्ता के अनुसार और पुरुष के अनुसार उसका क्रिया बदल जाता है। सह, सह मतलब साथ, सह के योग में तृतीया विभक्ति होती है, तो इसमें क्या होगा? सह साथ। रामेण सह सीता वनम आगच्छत। रामेण मतलब राम से या राम के, सह मतलब साथ, रामेण सह राम के साथ, सीता वन आई, आगच्छत आई, वन में आई। तो सहार्थे तृतीया होता है, इसलिए यहाँ मतलब रामेण का प्रयोग हुआ है, सह के योग में रामेण। अब देखते हैं तत्र मतलब वहाँ, इसमें क्या वाक्य हम लोग बनाएंगे, बहुत सारा वाक्य होगा, तो देखते हैं कि तत्र से क्या वाक्य होगा।
तत्र एकः कूपः अस्ति, वहाँ एक कुआं है। इस तरह से हम लोग दूसरा वाक्य भी बना सकते हैं, तत्र एकः वृक्षः अस्ति। बहुत सारा चीज़ हो सकता है जो कि हम लोग बना सकते हैं, तो हम लोग प्रयास करेंगे इस तरह से बनाने का। चलते हैं यदा कदा, कभी कभी, तो इससे हम लोग वाक्य निर्माण करें। क्या होगा? यदा कदा मम गृहे अतिथि आगच्छति, कभी कभी मेरे घर में अतिथि आते हैं। इस तरह से और दूसरा वाक्य भी बना सकते हैं कि यदा कदा मम गृहे शिक्षकः आगच्छति, जो मेरे शिक्षक हैं वे मेरे घर में कभी-कभी आते हैं। अब अंतिम जो है वाक्य निर्माण में वर्तते मतलब है, तो इस पर एक वाक्य बनाइए, वर्तते। पाटलिपुत्रे सप्तमी विभक्ति Patna में। गोल गृहम द्वितीय विभक्ति, गोल गृहम गोल घर, वर्तते है। पाटलिपुत्रे गोल गृहम वर्तते। इसी तरह से पाटलिपुत्र में ही आप लोग बहुत सारे वाक्य बना सकते हैं और बहुत चीज़ है यहाँ, तो क्या बनाइएगा? पाटलिपुत्रे मम गृहम वर्तते, मतलब पाटलिपुत्र में मेरा घर है। तो इस तरह से हम लोगों ने वाक्य निर्माण किया। अब देखते हैं अगला प्रश्न। निम्नलिखितानां प्रश्नानां उत्तरम एक वाक्येन लिखत। तो कहता है कि पहले जो हम लोग उत्तर दिए थे वह एक शब्द में था, अब यह एक वाक्य में पूरा करना है। तो बच्चों, SANSKRIT में हम लोग प्रश्न का उत्तर देते हैं तो मैंने बहुत बार बताया है कि कीदृशः, जहाँ प्रश्नात्मक शब्द है उसी के सामने हम लोग उसको बदलेंगे, बाकी वही रह जाएगा। बहुत आसान है। रघुदासस्य पुत्रः कीदृशः अस्ति। अब रघुदास का पुत्र कैसा है, तो कैसा है तो इसका उत्तर हम लोग देखेंगे और समझेंगे कि कैसे इसका बदलाव हुआ। रघुदासस्य पुत्रः कीदृशः अस्ति, तो इसका उत्तर देखिए और समझिए किस तरह से प्रश्न बनता है। तो देखते हैं इसका उत्तर। रघुदासस्य मने रघुदास के पुत्र पुत्र मेधावी अस्ति। क्या देखे कि रघुदास, रघुदासस्य और पुत्र और अस्ति सब रह गया और कीदृशः के स्थान पर मेधावी, क्योंकि वह मेधावी था, और अस्ति के बाद पूर्ण विराम हो जाएगा। जब भी कोई पूर्ण प्रश्नों का उत्तर देंगे तो प्रश्नात्मक शब्द, प्रश्नवाचक शब्द हट जाएगा और उत्तर जब देंगे तो हाँ वह पूर्ण विराम या अन्य शब्द भी हो सकते हैं। तो अगला प्रश्न देखते हैं स्क्रीन पर। कस्य माता पितरौ निजस्य संतानस्य उन्नतिं विलोक्य परमुदितौ भवत। किसके माता पिता अपने संतान की उन्नति को देखकर खुश हुए? अब इसमें करना क्या है कि माता पितरौ निजस्य संतानस्य उन्नतिं विलोक्य परमुदितौ भवत सब रह जाएगा, बस बदलेगा तो कस्य, वहाँ किनका नाम आएगा। तो इसका उत्तर हम लोग देखते हैं और इस तरह से हम लोग प्रश्नों का उत्तर देते चलेंगे। तो क्या होगा इसका उत्तर बच्चों? कस्य माता पितरौ निजस्य संतानस्य उन्नतिं विलोक्य परमुदितौ भवतः। तो बिंदु प्रकाशस्य, कस्य मने किसके और बिंदु प्रकाशस्य मतलब बिंदु प्रकाश के। अब देखिए पूरा इसका उत्तर कितना अच्छा हो गया कि बिंदु प्रकाशस्य माता पितरौ निजस्य संतानस्य उन्नतिं विलोक्य परमुदितौ भवतः। अब देखिए यहाँ पूर्ण विराम हो गया। तो इस तरह से हम लोगों ने दो प्रश्नों का उत्तर दिया। अब चलते हैं तीसरे प्रश्न की ओर। कह स्वकीयं विशालम परिवारम सदा निंदति। तो सदा निंद, निंदित होता था अपना परिवार, विशाल परिवार। वह कौन है, उस व्यक्ति का नाम क्या है? स्वकीयम विशालम, अपने परि, विशाल परिवार को ही सदा निंदित करता रहता था अपने। तो कौन है वह? कह, कह के सामने हम लोग उसका नाम देंगे, बाकी वही रहेगा। तो देखते हैं कि इसका उत्तर क्या होता है। हरि प्रसाद, वह व्यक्ति हरि प्रसाद हैं जो स्वकीयम विशालम परिवारम सदा निंदति, अपने विशाल परिवार को ही वह निंदा करता था, करता है।
अब है चौथा प्रश्न। तो देखते हैं कि चौथा प्रश्न क्या है, हम लोग स्क्रीन पर देखते हैं। वर्तमान काले के जनाः धन्याः। आधुनिक समय में, अभी वर्तमान काल में सप्तमी विभक्ति है, में कौन से लोग हैं जो धन्य हैं? तो इस कहानी के अनुसार हमें उत्तर देना है। और वर्तमान काले जनाः धन्या सब रहेगा, के बस सिर्फ यहाँ पर हम लोग को परिवर्तन करना है। तो देखते हैं कि इसका उत्तर क्या प्राप्त होता है। वर्तमान काले ते जनाः धन्या यस परिवारम अल्पकाया। तो वर्तमान समय में के के जगह पर आ गया क्या? ते, ते जनाः धन्या। और इसमें दो वाक्य तो जुड़ा हुआ है, जस्य परिवारम अल्पकाय, जिसका परिवार छोटा हो आज के समय में वह धन्य है। तो इस तरह का भी प्रश्न का उत्तर होता है। तो चलते हैं अब पांचवें और अंतिम प्रश्न की ओर। तो देखते हैं पांचवा और अंतिम प्रश्न आप लोग पढ़ रहे हैं। कस्य परिवारः बहुसंख्यकः अस्ति। इसमें दो परिवार है, तो एक परिवार जो है बहुसंख्यक है और एक लघीयसी, एक छोटा है। तो किसका बड़ा परिवार है? तो हम लोग लिखेंगे, कस्य के सामने उनका नाम देंगे, बाकी परिवार बहुसंख्यक अस्ति रहेगा, पूर्ण विराम लगा देंगे। तो देखते हैं कि इसका उत्तर क्या होगा बच्चों। हरिप्रसादस्य परिवारः बहुसंख्यकः अस्ति। हरिप्रसाद का परिवार जो है बड़ा परिवार है। तो इस तरह से हम लोगों ने पांच प्रश्नों का उत्तर एक एक कर दिया और प्रश्न को बनाए। इसी तरह से हम लोग आगे भी जो प्रश्न होगा उसे देखेंगे। तो बच्चों, हम लोगों ने इस कहानी में देखा कि दो परिवार की कल्पित कहानी है और दर्शाया गया है कि छोटा परिवार सुखी परिवार। उसके बाद हम लोग रिक्त स्थान की पूर्ति को देखे, व्याकरण भाग को सर्वप्रथम देखा कि संधि किस तरह से हम लोग आसानी से समझ सकते हैं कि कौन सा संधि है। गुण संधि, अयादि संधि, दीर्घ संधि और व्यंजन संधि। उसके बाद रिक्त स्थान का पूर्ति हम लोग किए, जिसमें अव्यय पद को भरना था, उसको भी देखे। एक पद में उत्तर दिए कुछ प्रश्नों का और अंतिम जो पांच प्रश्न थे उसमें एक वाक्य में उसका उत्तर हम लोग ने दिया। पांच प्रश्नों का उत्तर पांच वाक्य में दिया। तो इस तरह से हम आप लोगों से आशा करते हैं कि आप लोग इन प्रश्नों को बार-बार देखते रहेंगे और कुछ प्रश्न ऐसे हैं जिसका निरंतर आप लोग लिखकर अभ्यास करेंगे तो इस तरह से आपको पढ़ने में कोई कठिनाई नहीं होगी। तो बच्चों, इसी आशा और कामना के साथ मिलते हैं अगले वर्ग कक्ष में। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।